नवस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं चैनल D5 हिंदी मैं हूं धरमेंदर संदू भारतिय रसोई में मसालों का खजाना शिपा है यह मसाले भोजन के स्वाद को बढ़ाते हैं साथ इन मसालों में पाये जाने वाले औशधिय गुन स्वास्ते के लिए भी लाब दायक हैं आज हम आपको एक ऐसे ही मसाले के औशधिय गुनों के बारे में जानकारी देंगे जिसके सेवन से आप कई परकार के रोगों वा स्वस्ते समंदी समस्याओं से निजात पा सकते हैं वह मसाला है पिपली पिपली एक पौधे का फल होता है इसका स्वाद काली मिरच की तरह ही तीखा होता है इसलिए कुछ लोग इसे काली लंबी मिरच भी कहते हैं इसे लेडी पीपर भी कहा जाता है पीपली के पौधे पर लगने वाले कच्चे फलों को धूब में सुखा कर उपयोग में लाया जाता है इस पौधे से पीपली फल प्राफ्ट होता है उसकी जड़का उपयोग कई परकार की समस्याओं को दूर करने के लिए भी किया जाता है इसे पीपली मूल कहते है पीपली के परकार पीपली मुखे रूप से दो परकार की होती है चोटी पीपली और बड़ी पीपली दोनों में औशधिय गुन पाये जाते हैं अस्थमा का परभाव कम होता है इसके सेवन से अस्थमा के दोरे की तीवरता और आवरिती कम होती है आंखों के लिए है फायदे मंद आंखों सबंदी समस्याओं में पीपली का पाउडर फायदे मंद रहता है इस पाउडर को आँखों में लगाने से आँखों की रोशनी बढ़ती है विजन प्रावलम और नाइट ब्लाइंडनेस जैसी समस्याओं में फाइदा होता है इसे आई फ्लू और आँखों से पानी बहने की समस्या भी तूर होती है शूगर के रोग में है लापकारी आजकल ज्यादातर लोग शूगर यानि मधु मे के रोग से ग्रस्त हैं शूगर के रोगियों के लिए पीपली का उप्योग लापदाइक रहता है इसके सेवन से खून में गलूकोज का स्तर सही बना रहता है पीपली का नेमित रूप से सेवन करने से शूरीर में इंसूलेन का लेवल बढ़ता है जिससे शूगर के रोगी का कई अन्य बिमारियों से बचाव होता है दात के दर्द को करे दूर दात के दर्द को दूर करने के लिए पीपली बेहत फाइदेमंद है इसके लिए एक दो ग्राम पीपली पाउडर, हल्दी, सेंधा नमक और ससों के तेल का मिश्रन बनाकर दर्दवाले दात पर लगाने से दात के दर्द में आराम मिलता है संक्रमन से बचाए पीपली में कई परकार के संक्रमन से बचाव करने वाले गुण भी पाए जाते हैं खास कर गर्मी के मौसम में दूशित पानी या दूशित भोजन करने से पेट संबंदी समस्याइं जैसे उल्टी याद पैदा हो जाती है इन समस्याओं से राहत पाने के लिए पीपली का उपयोग किया जा सकता है वजन कम करने में करे मदद वजन कम करने के लिए इसका सेवन दवा का काम करता है मोटापा कम करने के लिए पीपली को शहद के साथ मिला कर खाने से अधीक फाइदा होता है इसके नेमित सेवन से शरीर में उपस्तित फैटी एसिड कम होते हैं जिससे वजन कम होता है पिपली के उपयोग से सर्दी खांसी बुखार से राहत मिलती है कफ संबंदित समस्याओं में पिपली का सेवन करने से फाइदा होता है और सर्दी खांसी और बुखार से निजात मिलती है सर्दी या जुकाम के कारण होने वाले बुखार में भी पिपली का सेवन करने से लाब होता है इसके लिए इसका सेवन शहद के साथ या फिर सूप बना कर किया जा सकता है पिपली में पाए जाने वाले antiseptic और antibiotic तत्व कले की खाराश में भी आराम देते हैं पेटकी समस्याओं से दिलाए रहत पेटकी समस्याओं से रहत पाने के लिए पिपली का सेवन करना फायदेवन रहता है इसके सेवन से पेट में मौझूद हानी कार्क बेक्टिरिया खत्म हो जाते हैं पिपली का सेवन सीधे रूप में ना करकर भोजन बनाते हुए मसाले के तौर पर भी किया जा सकता है इसके सेवन से पाचन संबंदी समस्याओं से राहत मिलती है हड़ियों को करे मजबूत पिपली के सेवन से हड़ियां मजबूत होती है हड़ि में फ्रैक्चर होने पर और हड़ियां कमजोर होने के स्थिती में इसके सेवन से फाइदा होता है महिलाओं के लिए है फाइदे मंद पुरुषों के लिए हैं लाबकारी पिपली के सेवन से पुरुषों के यौन स्वास्थे में सुधार होता है पिपली में कामव दिपक गुन पाये जाते हैं जो कामेशा को बढ़ाते हैं इसके नीमे सेवन से यौन कमजोरी दूर होती है पिपली के सेवन के नुकसान पिपल भी इसका सेवन सीमित मात्रा में करना चाहिए अगर आप किसी रोग या बिमारी की दवा ले रहे हैं तो पीपली का सेवन डाक्टर की सलह से करना चाहिए कई लोगों को औशदी के फाइदों से जुड़ी जानकारी लेकर फिर आपके रूबरू होंगे आप बने रहें चैनल D5 हिंदी के साथ